नमस्कार, स्वागत है आपका Hind T V में। जम्मू कश्मीर में परिसीमन के बाद चुनाव कराया जाना है। परिसीमन आयोग ने ड्राफ्ट तैयार कर दिया है और इसे लोगों के सुझाव के लिए रख भी दिया है। इसी बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी जम्मू कश्मीर के दौरे पर गए। उन्होंने दो दिनों तक कश्मीर की सुरक्षा का जायजा लिया। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के साथ मुलाकात की और साथ ही प्रदेश के चुनाव को लेकर रणनीति भी बना डाली। कश्मीर में उन्होंने कमल खिलाने के लिए चुनावी रणनीति तैयार की है। ऐसे भी परिसीमन के बाद जम्मू कश्मीर से मुस्लिम पार्टियों का वर्चस्व खत्म होने की पूरी संभावना है। ऐसे में सबसे चर्चित प्रदेश में चुनाव की जिम्मेदारी भी अमित शाह ने ही उठाई है। उन्होंने जम्मू कश्मीर में कमल खिलाने की जिम्मेदारी Farooq Khan को दे दी है। दरअसल अमित शाह के दिल्ली लौटने के बाद जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के सलाहकार Farooq Khan ने इस्तीफा दे दिया। Farooq Khan ने कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ बड़ी मुहिम चलाई थी। जिस समय कश्मीर पुलिस का हौसला कमजोर हो रहा था, उस समय उन्होंने अपनी इच्छा से एस टी एफ की कमान संभाली थी। जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग के रास्ते डी एस पी से अपना करियर शुरू करने वाले Farooq Khan के बेहतर कामों के कारण उनका प्रमोशन I P S अधिकारी के तौर पर किया गया था। साल दो हज़ार तेरह में वे रिटायर्ड हो गए और साल दो हज़ार चौदह में Farooq Khan ने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया था। इसके बाद दो हज़ार उन्नीस में जब कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर हटाया गया और इसे केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया तो फारूक को उपराज्यपाल का सलाहकार बनाया गया। उस समय सत्यपाल मलिक को जम्मू कश्मीर का उपराज्यपाल बनाया गया था। मनोज सिन्हा के उपराज्यपाल बनने के बाद भी उन्हें उनका सलाहकार बनाए रखा गया, लेकिन अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और भाजपा के राजनीतिक कामों में जुटने वाले हैं। Farooq Khan को जम्मू कश्मीर में भाजपा का चुनाव प्रभारी बनाया जाएगा। उनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी चुनाव की घोषणा से पहले कश्मीर घाटी में भाजपा के लिए आधार बढ़ाना है। इसके लिए जमीनी स्तर के नेताओं को पार्टी के साथ जोड़ने का मुहिम चलाया जाएगा। छोटी पार्टियों के साथ गठबंधन की रणनीति बनाई जाएगी और सबसे जरूरी काम उम्मीदवारों की लिस्ट तैयार करनी होगी। ये सारी जिम्मेदारी Farooq Khan को इस कारण से दी जा रही है क्योंकि उन्होंने लंबे समय तक कश्मीर में काम किया है। आतंकवाद से प्रताड़ित लोगों की मदद करने में उनकी बड़ी भूमिका रही है। इसके अलावा पिछले दो सालों से जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के सलाहकार के तौर पर उन्होंने कश्मीर के विकास का रोड मैप तैयार किया है। इससे भाजपा के कश्मीर प्लान को जनता तक पहुंचाने के लिए Farooq Khan एक बेहतर विकल्प हो सकते हैं। इन्हीं वजहों से अमित शाह ने Farooq Khan के ऊपर भरोसा किया है। कश्मीर में पार्टी संगठन के कामों के बारे में Farooq Khan सीधे अमित शाह को रिपोर्ट करेंगे और फिर चुनाव के समय तक भाजपा जम्मू के साथ साथ कश्मीर घाटी में भी अपना आधार मजबूत कर लेगी।
फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें Hind TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।